दोस्तो आज हम कम्प्यूटर में यूज होने वाले कुछ most important shortcut की जानेंगे और उनका practically यूज करना सीखेंगे तो अगर आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लें जिससे मेरे वीडियो की notification आप लोगों को मिल सके control के साथ ए प्रेस करने पर हम पूरे पेज को एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं अथवा files वा image को एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं control के साथ भी प्रेस करने पर हम लिखे हुए text को bold या मोटा कर सकते हैं control के साथ c प्रेस करने पर हम select किये गए text image वा document को copy कर सकते हैं बस आपको इस तरह टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और Ctrl C प्रेस कर देना है Ctrl के साथ C उसके बाद मैं आपको पेस्ट करके दिखाता हूँ पेस्ट करने की सॉर्ट कट की है Ctrl V Ctrl के साथ मैंने V पेस्ट किया जो भी मैंने कॉपी किया था यहां पे paste हो चुका है control के साथ D press करने पर font option आता है जिसमें हम font, font style और text के size को छोटा या बड़ा कर सकते हैं जिसमें हमें नीचे font color करने का भी option मिलता है control के साथ E press करने पर हम select किये गए text को page के बीचो बीच ला सकते हैं मैं page के left side में text लिख रहा हूं और इसको select कर दिया control के साथ E press करने पर या पेज के बीच बीच या center में आ जाएगा control के साथ F press करने पर हम लिखे हुए text को खोज सकते हैं या हमें find का option प्राप्त होता है तो मान लीजे मुझे इस page से कुसी text को खोजना है तो मैं control के साथ E press कर रहा हूं तो यहां पर इस प्रकार का find का option आएगा यहां पर मैं मान लीजे जी लिख रहा हूं मुझे जी जहां पर लिखा हुआ वहां पर जाना है तो जिक टेक्स को find करना है हम उसे यहां पर लिख देंगे और यहां find next पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से टेक्स्ट हाइलाइट हो जाएगा control के साथ G press करने पर हम किसी विशेश पेज पर जा सकते हैं आपके सामने go to का option आएगा और यहां पर page number लिखना है और next कर देना है जो भी page number आप लिखोगे उस पे आप पहुंच जाओगे तो मैं इसे close कर देता हूं control के साथ H press करने पर हम text की गलतियों को सुधार सकते हैं जिसमें आपके पास text को replace करने का एक option आएगा इसमें पहले option में आपको जिस text को बदलना है आप उसे लिखेंगे और उपर वाले के जगह पर जो भी text लिखना है उसे यहां पर लिख देंगे तो मैं दूसरे option में यहां पर AS लिख रहा हूं आपको find next पर क्लिक करना है find next पर क्लिक करने के बाद आपका पुराना text जो है highlight हो जाएगा जिसको आपको बदलना है replace all पर क्लिक करने पर पूरे page में जहां जहां पर भी control लिखा हुआ है वह एक साथ replace हो जाएगा लेकिन replace पर क्लिक करने पर एक ही text बदलेगा तो यहां देखिए as हो गया control के जगाया पर as हो गया है तो मैं इसे close कर देता हूँ और फिर से यहां control कर देता हूँ control के साथ i press करने पर हम लिखे हुए text को तिरचाया italic कर सकते हैं आप text को select करेंगे और control के साथ i press करेंगे तो यहां पर यह देखिए यह text जो है पिरचाया italic हो गया है control के साथ i press करने पर हम text को दोनों तरफ से बराबर कर सकते हैं वही control के साथ i press करने पर हम document का link ला सकते हैं जिसे हम hyperlink बोलते हैं control के साथ के press करने पर आपके सामने इस परकार का एक आयता का box open होके आएगा जिसमें आपके पुराने document दिये होंगे आपको किसी document को select करना है और ok पर click कर देना है तो यहाँ पर लिंक के रूप में आ जाएगा control के साथ i press करने पर हम select किये गए text को left side में ला सकते हैं paragraph indent करने के लिए हम control के साथ i press करते हैं control के साथ i press करने पर हम नया page open कर सकते हैं जिसका option आपको office बटन में भी मिलता है control के साथ i press करने पर हम save किये गए पुराने document image वा file को open कर सकते हैं आपके सामने इस प्रकार का box open होके आएगा जिसमें आपको file image वा document को select करके open पर click करना है तो मैं आपके cancel कर देता हूं document को print करने के लिए हम control plus P का use करते हैं control के साथ P press करने पर इस प्रकार का एक box open होके आएगा जिसमें आपको कितने document के कितने copy चाहिए यहाँ पर select कर सकते हैं select करने के बाद आप okay पर click करेंगे active window को बंद करने के लिए हम control plus Q का use करते हैं control के साथ R press करने पर हम text को right side से लिख सकते हैं आप जो भी text लिखोगे वो left से right की तरफ लिखा जाएगा control के साथ एस प्रेस करने पर हम बनाएगे document को save कर सकते हैं control के साथ एस प्रेस करने पर आपके सामने इस प्रकार का एक box open होके आएगा जिसमें आपको file name लिखना है उसके बाद यहां पर अप select कर लेंगे कि उसे आपको PDF में save करना है JPG में save करना है आप यहां से select कर सकते हो file को आपको desktop पर save करना है या computer के drive में save करना है आप यहां से click कर देंगे उसके बाद save पर click करेंगे तो मैं Cancel पे क्लिक कर देता हूँ Ctrl के साथ T प्रेस करने पर हम Ruler पर Tab Option सेट कर सकते हैं Ctrl के साथ U प्रेस करने पर हम Select किये टेक्स्ट के नीचे Underline ला सकते हैं Ctrl के साथ U प्रेस करने पर हम Copy या Cut किये हुए Text वा Image को Paste कर सकते हैं आपको इस प्रतकार से Text को Select करना है और Ctrl C दबाना है जिससे Text Copy हो जाएगा और यहां Ctrl V दबाकर आप इसे Paste कर सकते हो Ctrl के साथ W प्रेस करने पर आप प्रोग्राम से बाहर जा सकते हो Ctrl के साथ X प्रेस करने पर हम Select किये टेक्स्ट वा Image को Move या Cut कर सकते हैं Ctrl के साथ Y प्रेस करने पर हम Undo की एक टेक्स्ट को पुने प्राप्त कर सकते हैं वही Ctrl के साथ Z प्रेस करने पर हम Undo कर सकते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चनल को सस्क्राइब करने जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके फिर मैं लाटूंगा ऐसी ही नई वीडियो के साथ तब तक लिए बाद